जैसा कि आपको वीडियो थंबनेल देखने के बाद ही क्लियर हो गया होगा कि आज मैं आपको GST Calculation के बारे में बताने जा रहा हूं। और ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो टैक्स एडवोकेट हैं, अकाउंटेंट हैं, GST प्रैक्टिशनर्स हैं या स्मॉल बिजनेस ऑनर हैं जो अपना GST Calculation खुद करते हैं। तो अब आपको कोई भी Accounting सॉफ्टवेयर ख़रीदने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो excel के अंदर ही अपना GST कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। GST कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले आपको इस टाइप की एक टेबल मेंटेन करनी पड़ेगी, जिसमें सबसे पहले आप डेट का कॉलम रखेंगे, इसके बाद प्रोडक्ट कॉलम बनाएंगे और बिल्कुल ऐसे ही बराबर बराबर आपको quantity, MRP rate, gross sale, basic price, CGST, SGST और नेट प्राइस, ये सभी कॉलम आपको बनाने हैं। देखिए मैंने जो यहाँ पर GST Calculation आपको बताई है वो मैं नौ नौ परसेंट cgst और sgst निकालूंगा। अगर आपको GST रेट की पूरी जानकारी नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ कि GST की पांच स्लैब होती हैं, zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent और ट्वेंटी एट परसेंट। तो आप जिस तरह के प्रोडक्ट में डील कर रहे हैं उस हिसाब से आपको GST कैलकुलेट करना है। यहाँ पर जो हमने देखिए प्रोडक्ट्स लिए हैं उन प्रोडक्ट्स के अकॉर्डिंग हमारा जो टैक्स का स्लैब है वो एटीन परसेंट है। तो एटीन परसेंट में जो फिफ्टी परसेंट पैसा होता है वो cgst में जाता है, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट को जाता है, और फिफ्टी परसेंट जो पैसा होता है वो sgst होता है, जो कि स्टेट गवर्नमेंट को जाता है। तो इन दोनों को अलग-अलग हम कैलकुलेट करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम ग्रॉस सेल निकालेंगे। ग्रॉस सेल जो कैलकुलेट होगी वो एमआरपी और क्वांटिटी के बिहाफ पे होगी। देखिए यहाँ पर जो हमारा प्रोडक्ट है वो फर्स्ट जनवरी को बेचा गया है और इसकी क्वांटिटी टेन है, यानी दस पीस हमने बेचे हैं और जिसकी एमआरपी तीन सौ रुपये है। तो सबसे पहले हमें इक्वल साइन के साथ में इस वाली सेल को मल्टीप्लाई करना है इस सेल से, इसके बाद एंटर प्रेस करना है और यहाँ आपको कॉर्नर से पकड़कर इसको ड्रैग कर देना है। तो ये आपकी ग्रॉस सेल निकल के आ जाएगी क्वांटिटी और एमआरपी के अकॉर्डिंग। लेकिन आपको यहाँ पर वो बेसिक प्राइस निकालना है जिस पर cgst और sgst कैलकुलेट होता है। तो इसके लिए एक फार्मूला हम लगाएंगे इक्वल साइन के साथ में, इस वाली सेल को मल्टीप्लाई करेंगे हम हंड्रेड से और डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड एटीन से। ये वन हंड्रेड एटीन हमने इसलिए लिया है क्योंकि एटीन परसेंट हम इसमें से लेस करना चाहते हैं। इसके बाद देखिए जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये एक बेसिक प्राइस निकल कर आ जाएगा। इसके बाद हम इसको यहाँ से ड्रैग कर देंगे, यानी ये आपकी टैक्सेबल वैल्यू आ गई जिस पर टैक्स कैलकुलेट हुआ है। आप इसको टैक्सेबल वैल्यू भी बोल सकते हैं या असेसेबल वैल्यू भी बोल सकते हैं। ये वो असेसेबल वैल्यू है जिस पर आपको cgst और sgst कैलकुलेट करना है नौ नौ परसेंट। तो अब आपको यहाँ पर फार्मूला लगाना है इक्वल साइन के साथ में इस वाली सेल को मल्टीप्लाई करना है नाइन परसेंट से। तो इससे क्या होगा, नाइन परसेंट आपका कैलकुलेट हो जाएगा। इसके बाद आप इसको पकड़कर यहाँ से नीचे ड्रैग कर देंगे। बिल्कुल इसी तरह से आप cgst भी निकाल सकते हैं अलग से, बिल्कुल सेम यही फार्मूला आपको लगाना पड़ेगा।
लेकिन अगर आप चाहें कि आपको cgst पे ये अलग से फार्मूला ना लगाना पड़े तो आप इसको डबल क्लिक करने के बाद में यहीं पर एफ से पहले एक डॉलर लगाएंगे। इससे क्या होगा, आपका जो एफ वाला कॉलम है वो फिक्स्ड हो जाएगा। अब इसके बाद जब एंटर प्रेस करने के बाद में आप इसको आगे ड्रैग करेंगे तो ऑटोमेटिकली sgst भी हमारा कैलकुलेट हो जाएगा। आई होप कि आपको बहुत अच्छे से यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। इसके बाद आपको नेट प्राइस निकालने के लिए इक्वल साइन के साथ में सम फार्मूला लगाना है, ब्रैकेट ओपन करना है और यहाँ बेसिक प्राइस से लेकर cgst और sgst इन तीनों को एक साथ सेलेक्ट कर लेना है, ब्रैकेट क्लोज करना है और एंटर प्रेस करना है। इससे क्या होगा, बेसिक प्राइस के साथ में cgst और sgst दोनों ऐड हो जाएंगे और नेट प्राइस आपका निकल कर आ जाएगा। इसको पकड़कर भी आप नीचे ड्रैग कर देंगे तो यहाँ आप चेक कर सकते हैं कि जो आपकी ग्रॉस सेल थी वही आपकी नेट प्राइस में भी वैल्यू दिखाई दे रही है। इसका मतलब हमारी कैलकुलेशन बिल्कुल सही है, यानी इन तीनों का टोटल जो है वो 3000 आ रहा है निकल के। अब इसके बाद में जब आप जीएसटी रिटर्न फाइल करते हैं तो आपको तीन चीज़ों की रिक्वायरमेंट रहती है, सेल की, cgst की और sgst की। यानी वो वैल्यू जिस पर टैक्स लगा है और cgst कितना लगा है और sgst कितना लगा है उसका टोटल आपको चाहिए होता है। तो यहाँ पर तो देखिए मैंने सिर्फ सेवन डेज़ का डेटा लिया है, लेकिन अगर आपका पूरा मंथ का डेटा है तो आप पूरे मंथ का डेटा मेंटेन करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर फॉर्मूला लगाएंगे, सम ब्रैकेट ओपन करेंगे और यहाँ पर जो आपकी टोटल सेल होगी इस सेल को यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे, ये आपकी टोटल सेल आ जाएगी। इसी तरह से GST कैलकुलेट करने के लिए इक्वल साइन के साथ में आप सम यूज़ करेंगे, ब्रैकेट ओपन और यहाँ से यहाँ तक ये रेंज लेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, एंटर कराएंगे, देखिए ये आपका cgst निकल के आ जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से आप sgst भी कैलकुलेट कर लेंगे, इक्वल साइन के साथ में सम लगाएंगे, ब्रैकेट ओपन, इसके बाद range, bracket close, then enter. तो ये वो अमाउंट कैलकुलेट हो चुकी हैं जो आपको जीएसटी रिटर्न फाइल के लिए ज़रूरत होती है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो लाइक कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दें और ख़ासकर उन लोगों को शेयर करें जो कि अभी बिगिनर लेवल पर हैं, क्योंकि उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है।